नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग डिस्कशन करने वाले हैं china से जुड़ा हुआ, china की लीडरशिप से जुड़ा हुआ। आप यहाँ पे आर्टिकल देख सकते हो फॉरेन पॉलिसी से है, जहां पे ये कहते हैं कि Beijing's Schadenfreude over the Capitol riots conceals deep anxiety. अब यहां पे आपको ये कॉम्प्लिकेटेड वर्ड है शॉर्डनफ्राइडा। शॉर्डनफ्राइडा का मतलब है कि किसी और के दुख पे, किसी और के प्रॉब्लम के ऊपर आप खुश हो जाते हो, उसे कहते हैं शॉर्डनफ्राइडा मूवमेंट, यानी कि एंजॉइंग समवन एल्सेस एगनी और पेन। अब beijing का ये क्या शॉर्डनफ्राइडा मूवमेंट है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स में हम जानते हैं कि जनवरी 2021 में एक इंसरेक्शन का अटेम्प्ट हुआ था, जहां पे जो हम लोग कहते हैं पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ power जो होता है डेमोक्रेसीज में, उसके ऊपर एक सवाल उठ गया था, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप और जो उनके सपोर्टर्स थे उन्होंने कैपिटल हिल के ऊपर एक कूच कर दी थी और काफी सारे वॉयलेंट हम लोगों ने सीन्स देखे थे वहां पे। तो उसके बाद beijing काफी खुश हुआ था, यानी कि beijing में जो भी, china में जो भी news रिपोर्ट्स थे उन्होंने काफी ज्यादा खुशी जताई थी, आलोचना की थी डेमोक्रेसी की। उन्होंने कहा था कि democracy always leads to chaos like this. तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल में यह दर्शाया गया है कि ये जो उनका अभी जो खुशी वाला मोमेंट है कि यूनाइटेड स्टेट्स में कुछ प्रॉब्लम चल रही है पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ power के ऊपर, ये china की खुद की एक डीप एंग्जाइटी को छुपाने की कोशिश है। तो हम लोग यहां पे बात करेंगे क्या वो डीप एंग्जाइटी है जो जुड़ी हुई है xi Jinping और उनकी सक्सेशन के ऊपर। तो हम लोग यहां पे बात करेंगे क्या रहा है china की सक्सेशन की पॉलिसी, china के लीडर्स के ऊपर बात करेंगे और कैसे रहा है उनका रवैया, स्पेशली xi Jinping के ऊपर हमारा थोड़ा सा ध्यान रहेगा। तो चलिए बात करते हैं, काफी इंटरेस्टिंग आपको इंफॉर्मेशन मिलेंगी, सो स्टे ट्यून्ड। लेकिन डिस्कशन शुरू करने से पहले एज यूजुअल मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के चैनल का आईडी सेम है। इसके अलावा अगर आप UPSC Civil Services Examination तैयारी कर रहे हैं तो I request you to just go through study I Q dot com या फिर हमारा ऐप डाउनलोड करें। बहुत सारा कंटेंट है which will help you in your preparation. चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं और खबर के बारे में बताता हूं क्यों ये बात हो रही है। हम लोग जानते हैं कि जनवरी 2021 में आपने देखे थे unbelievable scenes on the Capitol Hill violence, right. आप यहाँ पे फोटो देख सकते हो किस तरह लोग कैपिटल हिल पे अटैक कर रहे थे। एक इंसरेक्शन की कोशिश हुई थी, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी प्रेसिडेंसी नहीं छोड़ेंगे, कुछ इस तरह की बातें हो रही थी। इलेक्शन हारने के बाद भी पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ power नहीं होगा, कुछ ऐसा लग रहा था, लेकिन इवेंचुअली ट्रा-, power ट्रांजिशन जरूर हुआ। लेकिन इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के ऊपर china काफी खुश हो गया था। अगर हम लोग china की बात करें, देखिए china की ग्लोबल टाइम्स जो एक news आउटलेट है, उन्होंने कहा था ये जो अनप्रेसिडेंटेड वॉयलेंस हुई थी कैपिटल हिल में यूनाइटेड स्टेट्स में, it shows the failure of United States and the division in their society.
नॉट जस्ट ग्लोबल टाइम्स, लेकिन बहुत सारी न्यूज चैनल्स ने इसको दर्शाया था। उन्होंने कहा था कि हम काफ़ी अच्छे हैं, हमारा पॉलिटिकल सिस्टम काफ़ी अच्छा है, और अगर हम लोग डेमोक्रेसी की बात करें, जो हमेशा डेमोक्रेसी के फायदे बताते हैं, उन्होंने कहा democracy produces this chaos and this chaos was clearly seen in United States. तो उन्होंने काफ़ी मजाक उड़ाया था यूनाइटेड स्टेट्स का। लेकिन अगर हम लोग क्लोजली देखें तो china के अंदर एक तरफ तो वो लोग यूनाइटेड स्टेट्स में जो हुआ, उनकी डेमोक्रेसी जो हुई, उसका मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन उनकी खुद के अंदर एक बहुत ज़्यादा डीप एंग्जाइटी है। क्यों? उनकी खुद की हिस्ट्री भी कुछ इसी तरह की रही है, तो शायद वो कहीं ना कहीं उसे छुपाना चाह रहे हैं। क्योंकि अगर हम लोग पावर ट्रांसफर की बात करें china में, काफ़ी वॉयलेंट पावर ट्रांसफर्स रहे हैं, काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल चीज़ें हो चुकी हैं, लीडर्स मारे गए हैं, सडनली डिसअपियर हो चुके हैं लोग। तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पे china की क्या फियर है अभी, और आगे चल के एक सवाल जरूर उठाएँगे at the end of the discussion. देखिए क्या रहा है china का फियर, किस तरह से पावर ट्रांसफर होगा। देखिए अगर हम लोग बात करें chinese लीडर्स की, और मैं यहाँ पे पैरामाउंट लीडर्स की बात करूं, पैरामाउंट लीडर्स मतलब जिनका कंप्लीट दबदबा चला है communist party के ऊपर भी और पूरे देश के ऊपर भी। सबसे पहले लीडर थे mao zedong, हम सब जानते हैं। उन्होंने रेवोल्यूशन लाया 1949 में, कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन लाया और एक communist people's republic of China setup किया। अब उनकी जो लीडरशिप स्टाइल थी वो तो सबको पता है, एक पर्सनैलिटी कल्ट उन्होंने डेवलप किया था अपने इर्द गिर्द और अपनी जो भी क्लोज लॉयलिस्ट थे उनके इर्द गिर्द। कल्चरल रेवोल्यूशन हुआ था 1960s में, जहां पे उन्होंने काफी सारे लोगों को पर्ज किया, यानी कि अगर उनके खिलाफ कोई बात कर रहा है तो उनको लिटरली हटा दिया गया। और माओ मतलब एक अल्टीमेट लीडर बन गए थे वहां पे। इनफैक्ट माओ की जो पॉलिसीज थी वो थी उनका खुद का थॉट, उसको कहते थे टू व्हाटएवर। अब ये टू व्हाटएवर क्या है, यानी कि दो जो भी हो, अब जो भी mao zedong कहेंगे वो सही बात है। First whatever is whatever Mao says it has to be true, and second one whatever was whatever Mao says, किसी को कहा कि ये कीजिए तो बिना क्वेश्चन किए विथ अनवेवरिंग अनफ्लिंचिंग लॉयल्टी उसको करना है। This was the to whatever policy कि whatever Mao says it's true, whatever Mao says you have to do, right. तो इस पॉलिसी को चलते हुए माओ ने अपने सक्सेसर भी चूज किए थे। अब उनके दो, उन्होंने पहले सक्सेसर चूज किया था लियू शाओकी को। इनफैक्ट लियू शाओकी कुछ सालों के लिए president भी थे जब mao zedong पैरामाउंट लीडर थे, राइट। लेकिन मिस्टीरियस सर्कमस्टेंसेस में लियू शाओकी की डेथ होगी। इसके बाद उन्होंने लिन बियाओ को कहा कि वो मेरे सक्सेसर है, उनकी भी मिस्टीरियसली डेथ हो गई। उसके बाद हुआ गाओफेंग आए, mao zedong की डेथ हुई 1976 में। तब उनके जो सक्सेसर चूज किया था उन्होंने हाओ गाओफेंग को उन्होंने चूज किया था। लेकिन गाओफेंग की जो प्रीमियरशिप थी उसमें chinese communist party में ही डिवीजन हो गया, इंट्रा पार्टी स्ट्रगल शुरू हो गई। और जो हुआ गाओफेंग थे उनकी भी पॉलिसी थी टू व्हाटएवर ही, यानी कि जो भी माओ ने कहा है वो सही है, उन्होंने माओ की पॉलिसीज को ही आगे बढ़ाया था।
लेकिन बहुत ही जल्द पावर स्ट्रगल हुआ और तीन साल के भीतर डेंग शाओपिंग पावर कैप्चर करने में सक्सेसफुल रहे, यानी कि उन्होंने हाओ गाओफेंग को डिपोज कर दिया और खुद बन गए पैरामाउंट लीडर। अब इनकी जो थॉट प्रोसेस थी, इनकी जो पॉलिसी थी, वो माओ से काफी अलग थी। उन्होंने माओ का जो पर्सनैलिटी कल्ट था उसे धीरे-धीरे खत्म कर दिया और इन्होंने एक नया बदलाव लाया इकोनॉमिक सिस्टम में भी। आप जानते हैं कि 1979 से लेकर china में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आना शुरू हुए, तो डेंग शाओपिंग की बदौलत china ने धीरे-धीरे communist party ऑफ china जो है उनकी मार्केट सोशलिज्म को प्रमोट करना शुरू कर दिया। लेकिन आप जानते हैं कि जैसे ही मार्केट सोशलिज्म प्रमोट हो जाती है तो धीरे-धीरे डेमोक्रेसी प्रमोशन भी हो जाती है। तो 1989 में क्या हुआ, 1989 में तियाननमेन स्क्वायर में डेमोन्स्ट्रेशन हुए, स्टूडेंट्स डेमोन्स्ट्रेशन हुई कि हमें china में डेमोक्रेसी चाहिए। उसको बहुत ही जोरों शोरों से रिप्रेस किया गया। इनफैक्ट एक बहुत ही दुखद इंसिडेंट था ये। One of the prominent democracy movements in China was completely culled, यानी कि खत्म ही हो गया वो डेमोक्रेसी मूवमेंट। अब इसके बीच पावर स्ट्रगल के बीच एक, एक अननोन लीडर निकले जियांग जेमिन, और उन्होंने 1989 से लेकर 2004 तक लीड किया। अब इनकी पॉलिसीज भी मोर और लेस डेंग शाओपिंग की पॉलिसीज थी, वो, अ, मार्केट सोशलिस्ट जो मॉडल था उसको उन्होंने प्रमोट किया। लेकिन अगर हम लोग बात करें जियांग जेमिन की, तो उन्होंने अपना खुद का एक गुट जरूर बनाया, उसको कहते हैं शंघाई क्लीक या फिर शंघाई ग्रुप। यानी कि उन्होंने भी पावर को कंसोलिडेट कर लिया, अपने साथ कंसोलिडेट कर लिया, अपने इर्द गिर्द जो भी लीडर्स है, अपने लॉयल लीडर्स को उन्होंने साथ में लिया और शंघाई ग्रुप बनाया, उससे वो लोग लीड करते रहे। अब इनफैक्ट china में अगर हम लोग बात करें एक सक्सेसफुल पीसफुल ट्रांजिशन की, तो वो हुआ 2004 में, जब जियांग ज़ेमिन ने खुद ही सोचा कि अभी आगे यंग लीडरशिप आनी चाहिए, तो उन्होंने रिजाइन कर दिया। अब उनके रिजाइन करने के बाद नए लीडर बने हू जिंटाओ, पैरामाउंट लीडर। लेकिन जब तक हू जिंटाओ उनकी जो प्रेसिडेंसी थी 2004 से 2012 तक, तब ये कहा जाता है कि जियांग ज़ेमिन थे और उनके जो लॉयलिस्ट थे शंघाई ग्रुप, उनका काफी कंसिडरेबल पावर चलता रहा, उन्होंने काफी कंसिडरेबल पावर भी बनाया और काफी सारे पैसे भी बनाए। अब इस दौरान ये कहा जाता है कि chinese communist party में दो गुट बन गए। अब एक गुट बन गया शंघाई वाला ग्रुप, जो मैंने आपको बताया जियांग ज़ेमिन वाला। अब दूसरा गुट बना धीरे धीरे हू जिंटाओ ने अपना खुद का ग्रुप भी बनाया सीसीवाईएल, यानी कि Chinese कम्युनिस्ट यूथ लीग, जिसको उन्होंने प्रमोट करना शुरू किया। अब देखिए अभी फिलहाल 2012 में सिचुएशन ये थी कि हू जिंटाओ ने अपना ग्रुप बनाया था अपना दबदबा बढ़ाने के लिए। शंघाई ग्रुप ऑलरेडी बहुत प्रोमिनेंट था, जियांग ज़ेमिन वाला, वो लोग अपना दबदबा बढ़ा रहे थे। तो china के अंदर यह कहा जाता है कि communist party के अंदर फैक्शंस थे दो, एक था शंघाई ग्रुप, एक था सीसीवाईएल।
लेकिन 2012 में कुछ बदलाव आया। 2012 में क्या हुआ, एक नए लीडर लिखने xi Jinping, राइट, और 2012-13 से लेकर अभी तक ही इज लीडिंग। अब जिस तरह से इन्होंने लीड किया है तो china में भी, china के बहुत सारे ऑब्जर्वर्स हैं वो खुद मानते हैं कि xi Jinping एक ऑटोक्रेट है, ना कि एनलाइटेंड अथॉरिटेरियन है जो कि mao zedong को कहा जाता था, राइट। वो एनलाइटेंड अथॉरिटेरियन नहीं है, लेकिन rather he is an autocrat, he is ruling with an iron hand, यानी कि अपने जो भी ऑपोजिशन है उसको वो खत्म कर रहे हैं। देखिए उनकी पॉलिसी कैसी रही हम जानते हैं, फॉरेन पॉलिसी काफी अग्रेसिव रही है, सिक्योरिटी पॉलिसी काफी अग्रेसिव रही है, कोई भी उनका ऑपोजिशन निकला है उसको रूथलेसली उन्होंने क्रैकडाउन किया है। हांगकांग में हम लोगों ने देखा है, ताइवान में हम लोगों ने देखा है, उनकी डोमेस्टिक पॉलिसी भी काफी रूथलेस रही है और फॉरेन पॉलिसी भी काफी रूथलेस रही है, इसीलिए उन्हें ऑलरेडी ऑटोक्रेट कहा जा रहा है। अब इस ऑटोक्रेटिक उन्होंने, अ, रेजीम से उन्होंने क्या किया है, देखिए अगर हम लोग बात करें xi Jinping की, पिछले कुछ सालों से स्पेशली 2013-14 से उन्होंने क्या किया है, धीरे-धीरे से जो शंघाई ग्रुप था उन्होंने उसको ऑलमोस्ट एलिमिनेट कर दिया है, जो CCYL था उससे भी वो एलिमिनेट करने की मुहिम में लगे हुए, और डेवलप क्या किया है उन्होंने, डेवलप किया है अपना खुद का जी गैंग, यानी कि china में अभी communist party में xi Jinping के लॉयलिस्ट बहुत ज्यादा है। उन्होंने मेजर प्रोविंशियल और सेंट्रल पोजीशंस में अपने बंदों को डाल रखा है, अपने खुद के प्रोटीजे या फिर अपने लॉयल जो लोग हैं उनके प्रोटीजेस को वहां पे उन्होंने डाल रखा है। तो अभी Chinese communist party में there are no factions, there is only Xi gang which is actually governing the entire China. अब उन्होंने क्या किया, देखिए अगर हम लोग बात करें जब से 2013 से वो पैरामाउंट लीडर बने हैं, उन्होंने शंघाई ग्रुप के बहुत सारे लीडर्स को पर्ज कर दिया है, उन्होंने CCYL जो china की यूथ लीग है उसके भी काफी सारे लीडर्स को पर्ज कर दिया है। उन्होंने शुरू किया है सबसे पहले एंटी करप्शन ड्राइव, जिसके दम पे वो काफी फेमस हुए, और इस एंटी करप्शन ड्राइव में उन्होंने फोकस किया किस पे, शंघाई ग्रुप पे, CCYL पे और मिलिट्री पे, और यहाँ के बहुत सारे लीडर्स को उन्होंने पर्ज कर दिया। अगर उनके खिलाफ अपोजिशन है तो खत्म कर दीजिए, यानी कि उनका करियर ही खत्म कर देना। बहुत सारे इन्फ्लुएंशियल, इन्फ्लुएंशियल लीडर्स को उन्होंने एंटी करप्शन मूवमेंट में अरेस्ट किया है और उन्हें ऑलमोस्ट खत्म कर दिया। एक है सन जेचे, बो जिलाई, जाओ योंगकोंग, लिंग जुआ, गुओ बॉक्सियांग और जू काइहाओ, प्रोमिनेंट इन्फ्लुएंशियल लीडर्स थे कम्युनिस्ट Chinese पार्टी के, Chinese communist party के, उनको उन्होंने ऑलमोस्ट खत्म कर दिया। साथ ही साथ उनकी खुद की जो पॉपुलिस्ट पॉलिसीज है, anti corruption drive, socialist drive में उन्होंने CCYL को ऑलमोस्ट समझ लीजिए नील कर दिया। CCYL का खुद का बजट ही उन्होंने हाफ कर दिया था अपने पहले टर्म में। यानी कि xi Jinping क्या कर रहे हैं, xi Jinping power को कंटिन्यूअसली कंसोलिडेट कर रहे हैं, सेंट्रलाइज कर रहे हैं। अभी फिलहाल china पे उनकी पकड़ एकदम आयरन ग्रिप बन चुकी है। अगर हम लोग जी की बात कीजिए, देखिए जी ने भी very similar to Mao Zedong अपना एक पर्सनैलिटी कल्ट डेवलप किया। इनफैक्ट ये कहा जाता है कि xi Jinping खुद को mao zedong के बराबर मानते हैं। देखिए मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूं किस तरह का पर्सनैलिटी कल्ट उन्होंने डेवलप किया है।
शुरुआती दौर में xi Jinping विजिट पे गए हुए थे यूनाइटेड स्टेट्स, जहां पे आप देख सकते हो यहाँ पे xi Jinping और बराक ओबामा की फोटो रिलीज हुई थी। अब ये फोटो रिलीज होने के बाद china में एक मीम शुरू हुआ था, वो था विनी द पू वाला। आप यहाँ पे देख सकते हो विनी द पू ये है और ये है टिगर। अब यहाँ पे बराक ओबामा इस वाज कंसिडर्ड टिगर और Winnie the Pooh was considered as Xi Jinping. तो एक मीम, एक मजाकिया चीज निकली थी china में, जिसको xi Jinping की सरकार ने बैन कर दिया। china में विनी द पू कार्टून ही सेंसर्ड है, यानी कि वो चलता ही नहीं है china में। इसके अलावा अगर आप देखेंगे हर जगह पे आपको mao zedong के साथ आपको xi Jinping दिखाई देंगे। तो उन्होंने अपनी पर्सनालिटी कल्ट ये डेवलप की और 2012 से लेकर 2018 तक उन्होंने chinese communist party और उनकी सेंट्रल कमेटी के कम से कम 35 मेंबर्स को उन्होंने डिसिप्लिन किया है और अपनी तरफ लॉयल कर दिया। अब इसके अलावा 2018 मार्च में तो एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई थी। इसमें उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लाए, china के संविधान में ही बदलाव लाए, जहां पे उन्होंने कहा कि president के ऊपर कोई टर्म नहीं रहेगा। पहले दो टर्म की लिमिट थी china में, लेकिन अभी कोई लिमिट नहीं है, उन्होंने हटा ही दिया literally. Fourth constitution of China, वहां पे उन्होंने कहा है कि नहीं, there would be no limit, that means infinite presidency of Xi Jinping अभी चलने वाली है आगे चल के। तो इसके चलते ऑलरेडी china में एक डीप एंग्जाइटी है, जिस तरह से xi Jinping ने power को कॉन्सेंट्रेट किया है, very similar to what Trump was doing in the last 4 years. और जब इलेक्शन हारे तो उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं power नहीं छोड़ूंगा। तो आगे चल के ऑलरेडी कोई भी xi Jinping, xi Jinping के खिलाफ अगर बात कर रहा है तो वो पर्ज हो रहे हैं। तो इसके चलते china में एक डीप डीप एंग्जाइटी क्या है, क्या होगा आगे चल के, क्या होगा जी के बाद, क्या जी अपने तीसरा टर्म में भी चलेंगे, क्योंकि 2022 में अक्टूबर में ट्वेंटियथ communist party का कांग्रेस है, क्या वहां पे जी अपना power फिर से कंटिन्यू करेंगे? अगर कंटिन्यू करेंगे, वो दूसरे लीडर्स को कंटिन्यूसली पर्ज करते रहेंगे, तो जी खत्म होने के बाद क्या होगा? या फिर सवाल यह भी है कि 2022 में क्या एक कू होगा जी के खिलाफ, और अगर होगा तो क्या जी ने खुद को कू प्रूफ किया हुआ है? ये सब सवाल है china के अंदर। अगर हम लोग बात करें china में ऑलरेडी ऐसे बहुत सारे लीडर्स हैं जो जी के खिलाफ बातें कर रहे हैं, लेकिन दे आर बीइंग पर्ज्ड। कुछ लोग हैं जो लंदन में जाके सेटल हुए, जो यूनाइटेड स्टेट्स में सेटल हो रहे हैं, वो लोग वहां से जी के खिलाफ बातें करते हैं, बट नॉनदलेस जो भी ऑपोजिशन आती है जी के खिलाफ उसे पर्ज किया जाता है, उसे खत्म किया जाता है। तो इसकी वजह से ओवर सेंट्रलाइजेशन की वजह से भी already know what problems come, succession की प्रॉब्लम होगी। तो china के अंदर एक बहुत बड़ा सवाल उठा है कि जी के बाद क्या, ये उनकी डीप एंग्जाइटी है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं वो अभी खुश हो रहे हैं यूएस के ऊपर, जहां पे ट्रंप के साथ जो हुआ, यानी कि ट्रंप के कार्यकाल के बाद जो हुआ, एक power ट्रांजिशन के ऊपर सवाल उठा था, उस तरह के सवाल जी के कार्यकाल के बाद भी उठने वाले हैं china में, जिसकी वजह से बहुत बड़ा अपहीवल हो सकता है china में। So we will wait and watch कि क्या होगा 2022 में, क्या xi Jinping अपना नया प्रेसिडेंसी शुरू करेंगे या फिर वो ट्रांजिशन के लिए किसी नए दूसरे लीडर को आगे लाएंगे। Let's wait and watch. That is it right now from this part of discussion. Thank you for watching. जय हिंद।